नमस्ते बच्चों, साई राम। लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? हमने ऊ की मात्रा पढ़ा था और दिनों के नाम वो भी हमने पढ़ा था। क्या आपको याद है? ओके, हम वो सब थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं, फिर आज बुक बैक एक्सरसाइज भी करेंगे। तो आप अपना बुक पेज नंबर थर्टी सेवन और पेंसिल लेकर बैठिए। तो चलिए हम देखते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा था। कछुआ, पुल, चूहिया, गुड़िया। कछुआ, पुल, चूहिया, गुड़िया। तो ये चार शब्दों को हमने पढ़ा था। ये आप लिखकर थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट, ये हमने रीडिंग प्रैक्टिस के लिए पढ़ा था। धुन, बुन, सुन, चुन। सेकेंड लाइन, मधुर, चतुर, अनुज, बहुत। थर्ड लाइन, चुनमुन, मुनमुन, बुलबुल, गुमसुम। फोर्थ लाइन, पुजारी, सुपारी, सुराही, कुमारी। और बच्चों ये भी देखिए, ऊ की मात्रा ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक है। तो जैसे रुख, रुचि, ठीक है। तो र ऊ की मात्रा हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है। रुख, रुचि, ये देखिए एग्जाम्पल। नेक्स्ट, कल, कुल, धन, धुन, पल, पुल, गम, गुम। तो ये भी हमने पढ़ा था। नेक्स्ट, गुड़िया नाच उठी। तो हम और एक बार इसे भी देख लेते हैं। मधु की बड़ी बहन सुमन आई। सेकेंड लाइन, वो एक दुकान पर गई, ठीक है। थर्ड लाइन, गुड़िया लाई। फोर्थ लाइन, मधु बहुत खुश हुई।
नेक्स्ट लाइन, वह गुलाबी कुर्ता, नेक्स्ट जामुनी चुनरी और सलवार भी लाई। ठीक है, ये देखिए, ये है मधु की गुड़िया। नेक्स्ट, तभी मधु की बुआ आ गई। वह सुनहरा मुकुट लाई। नेक्स्ट, गुलाबी कुर्ता, जामुनी चुनरी और सलवार पहनकर गुड़िया नाच उठी। वाह, कितनी बढ़िया मधु की गुड़िया। तो अभी बताइए और एक शब्द में उत्तर दीजिए। ठीक है बच्चों, ये आप पेज नंबर थर्टी सेवन देखिए, जो ब्लैंक स्पेस है उधर आप लिखिए। ठीक है, तो एक शब्द में उत्तर दीजिए। क, मधु की बड़ी बहन कौन थी? आंसर आप लिखिए सुमन। स उ की मात्रा म न, सुमन। ठीक है, मधु की बड़ी बहन कौन थी? सुमन। ठीक है, नेक्स्ट, ख, मुकुट कैसा था? तो मुकुट कैसा था बच्चों? सुनहरा। ठीक है, स उ की मात्रा न ह र आ की मात्रा, सुनहरा। ठीक है, तो लिखिए मुकुट कैसा था? सुनहरा। नेक्स्ट, ग, सुमन क्या लाई? आप लिखिए गुड़िया। सुमन क्या लाई बच्चों? गुड़िया लाई थी, करेक्ट। तो सुमन गुड़िया लाई, लिखिए ग उ की मात्रा, ड ई की मात्रा, य आ की मात्रा, गुड़िया। ठीक है, ग उ की मात्रा, ड ई की मात्रा, य आ की मात्रा, गुड़िया। ठीक है, हो गया बच्चों। फर्स्ट वन, मधु की बड़ी बहन कौन थी? सुमन। मुकुट कैसा था? सुनहरा। और सुमन क्या लाई? गुड़िया। आप सबने लिख लिया। अभी हम दिनों के नाम फिर से कहेंगे। ये रिटर्न नहीं, ओरल है। This is for conversation. Okay. सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। ठीक है। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। आप अच्छे से कहकर प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, ये कॉन्वर्सेशन के लिए है, दिनों के नाम। ओके, तो अभी आप बुक, बुक एक्सरसाइज थे पेज नंबर थर्टी सेवन देखिए। चित्र के नाम पूरे कीजिए, चित्रों के नाम पूरे कीजिए। ठीक है, यहाँ पर कुछ चित्र है जिसके नाम आपको लिखना है। ठीक है, पहला वाला क्या है बच्चों? चित्र देखकर आप बताइए। ये है कुली, करेक्ट, कुली। नेक्स्ट मुरली। ये क्या है? ये है पुल। और ये है कुटिया, करेक्ट। ओके, अभी हम लिखेंगे, आप लिखिए। क, उ की मात्रा, ल, ई की मात्रा, कुली। ठीक है, हो गया। क, उ की मात्रा जो मिसिंग है वो हमें लिखना है। नेक्स्ट ये है मुरली। म, उ की मात्रा, र, ल, ई की मात्रा। ठीक है, मुरली। उसके बाद ये है पुल। प, उ की मात्रा, ल मिसिंग है तो हम ल लिखेंगे, पुल। ठीक है, नेक्स्ट कुटिया। क, उ की मात्रा, ट, ई की मात्रा, य, आ की मात्रा, कुटिया। ठीक है, तो हो गया कुली, मुरली, पुल, कुटिया। कुली, मुरली, पुल, कुटिया।
नेक्स्ट, चित्र के सही नाम पर टिक लगाइए। जो सही नाम है सही नाम पर टिक लगाइए, ठीक है। तो चित्र देखिए, ये क्या है? ये है कछुआ। और तीन ऑप्शन दिया गया है, बटुआ, कछुआ, चूहिया। तो सेकंड वन करेक्ट है, कछुआ, ठीक है। तो अब सेकंड वन पर टिक लगाइए। नेक्स्ट, ये क्या है? ये है सुराही, ठीक है। तो ऑप्शंस में आप देखिए क्या क्या दिया गया है, सुराही, पुल, पुजारी। तो हम कहाँ पर टिक लगाएंगे? सुराही, ओके। और नेक्स्ट ये क्या है? ये है गुलाब। और ऑप्शंस में क्या क्या है? मुरली, मुकुट, गुलाब। मुरली, मुकुट, गुलाब। तो हम कहाँ पर टिक लगाएंगे? लास्ट वन, गुलाब, करेक्ट, ओके। अभी ये देखिए, ये क्या है? ये है चूहिया, ठीक है। और ऑप्शंस में क्या क्या है? बुढ़िया, चूहिया, गुड़िया। तो हम कहाँ पर टिक लगाएंगे? चूहिया। हो गया। तो आप सबने टिक किया बच्चों। फर्स्ट वन चूहिया, नेक्स्ट सेकेंड वन सुराही, थर्ड वन गुलाब, फोर्थ वन चूहिया, ठीक है, ओके। और उसके बाद नेक्स्ट पेज आप देखिए, नीचे दिए शब्द पढ़कर चित्र बनाइए। तो मैंने यहाँ पर चित्र बनाया है, तो आप भी देखकर चित्र बनाइए, ठीक है। जो शब्द दिया गया है वो पढ़कर चित्र बनाइए। गुलाब, तो आप एक गुलाब के फूल बनाइए, ठीक है। ये है गुलाब और ये है चूहिया, ठीक है। तो आप एक चूहिया बनाइए, ठीक है। तो यहाँ पर एक गुलाब बनाइए और नेक्स्ट एक चूहिया बनाइए, ठीक है, ओके।
तो बच्चों, हमारा बुक एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ। अभी हम ये भी पढ़ेंगे। बुलबुल। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती, गीत सुनाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती। ये देखिए, ये है बुलबुल, ठीक है। तो सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती, गीत सुनाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती। बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। ये देखिए, ये है मुनमुन, ये है चुनमुन। तो बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। ठीक है, तो हम और एक बार पढ़ लेते हैं, उसके बाद आप इसे पढ़कर याद कीजिए। ठीक है, फर्स्ट लाइन, सुबह सुबह एक बुलबुल आती। सेकेंड लाइन, गुनगुनाती गीत सुनाती। थर्ड लाइन, मधुर मधुर वो गीत सुनाती। फोर्थ लाइन, गाकर सबका दिल बहलाती। तो बुलबुल बहुत ही मीठा गाती है, तो सब खुश हो जाते हैं बुलबुल जब गाना गाती है तो, ठीक है, गीत गाती है तो सब खुश हो जाते हैं। ओके, तो ये जो लड़का है, बच्चा, ये क्या कह रहा है? बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। वो मुनमुन और चुनमुन को बुला रहा है। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। ठीक है, तो अभी आप मेरे साथ रिपीट कीजिए। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती गीत सुनाती, गुनगुनाती गीत सुनाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती, गाकर सबका दिल बहलाती।
बुलबुल मीठा गाना गाओ, बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ, कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन, कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। तो ये जो कविता हमने पढ़ा, ये अब थोड़ा गाकर प्रैक्टिस कीजिए और रीडिंग प्रैक्टिस भी कीजिए। बच्चों देखिए, यहाँ पर बहुत ऊ की मात्रा वाले शब्द है, जैसे सुबह, ठीक है, बुलबुल सुबह गुनगुनाती सुनाती मधुर मधुर, बुलबुल मुनमुन चुनमुन तुम, धुन सुन, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास हम क्लास वर्क लिखेंगे। तो धन्यवाद बच्चों।